गैंग्स्टर मुक्तार अमसारी की मोत के बाद सियासर अभी जारी है। कानून नाम की कुईशीन ही नहीं रह गई है। और मुक्तार अमसागी जी ने जिस तरीके से जेल में जहर देने का आरोप लगाया था यहां तक कि मानी स्रबोचिनले में उनकी याजिका भी किसा से इपड़ी हुई है जहर देकर के माने की साजिस का जो आरोप था इस घटना सो सच सावित हुआ कि सरकारी अरकता लोगों की पकड़ में आ गई परिबार वाले आरोप मजार है तो यह उनके आरोप है सरकार को और यह बात एकदम साफ तरीके से रखनी चाहिए जो लोग संचिता की बात करते हैं त्रारब्ट की बात करते हैं तो यह भी जानते कि जहां एक तरफ द्रशित करमफल है वहीं अद्रशित करमफल भी है वो लोग जानते हैं सच्चाई क्या है और सच्चाई वो लोग जानते हैं जितना भी चुपाले सच्चाई सिर्फोरी तरफ बाकित है और एक बड़ी खबर आपको बताने तेज रफ्तार से चली आंधी और बारिश ने पश्रिम मंगाल के जलपाई गुड़ी जिले में काफी तबाही मचा दी है जिले के अलग-अलग हिस्तों में आंधी के चलते बड़े बड़े पेड़ उखडगए तूफान की चपेट में आने से जिले में अब तक पांच लोगों की मौत हो चुकी है देरशाम, मुख्यमंत्री, मम्ता, बेनर जी जलपाई गुड़ी के हालात का जाइजा लेने और प्रभावितों से मिलने पहुची उन्होंने इस दौरान उन इलाकों का भी दौरा किया जहां तेज हवा उने जम कर तबाही मचाई सौ से जादा लोगों के घायल होने की जानकारी है पी एन मोधी ने भी जलपाई गुड़ी के लोगों के प्रती अपनी समवेदना जताई है तो जलपाई गुड़ी में तेजान्दी और तूफान की वज़े से अब तक पांच लोगों की मौत हो चुके देरशाम के तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जब मुख्या मंत्री ममता बैनर जी वहां पर पहुची थी और प्रभावित लोगों से उन्होंने मुलाकात की पूरा घर तोर गया और पांच आद भी मर गया और दो अभी सिरियाज भी है तो जो एड्मिनिस्टिशन को जो करना है एड्मिनिस्टिशन जुरूद कर रहा है वेर अन्दा स्पोर्ट और वो करेगा भी उसका काम एम सी सी कोड है इसी के लिए हम डिटेल्स नहीं बता रहा है हूँ लेकिन गॉर्मेंट पूरा पूरी उसका पास है जलपाई गुडी के तूफान प्रभावित लोगों के प्रती समवेदना जताते हुए पी एम मोदी ने भी ट्वीट किया उन्होंने लिखा मेरी समवेदनाए पश्चिम बंगाल के जलपाई गुडी मैना गुडी इलाकों में तूफान से प्रभावित लोगों के साथ है उन्होंने आगे लिखा उन लोगों के प्रती समवेदना जिन्होंने अपने प्रिया जनों को खोया है अधिकारियों से बात की और उनसे भारी बारिश से प्रभावित लोगों को उचित साहिता सुनिश्चत करने के लिए मैंने कहा है मैं सभी भाजपा के बंगाल कारेकरताओं से प्रभावित लोगों की साहिता करने का आग रहा करूंगा पश्ची में उत्तरपदेश की सड़के, यहां की गलियां, यहां के महले, यहां की चौपाल ग्राउंड रिपोर्ट के दौरान जितनी गहराई में जाओ, बातें और भी जादा पता चलती है सबसे जादा चर्चा बाखपत मेरट मुझफर नगर की सीटों की हो रही है इतना एहम है, और अब तो R&D भी साथ है मुझफर नगर में योगी आदित्यनाथ ने राम मंदिर का जिक्र किया तो शामली में राम मंदिर के साथ चौधरी चरण सिंग्की भी बात की अजादी के उन सभी बंदों को सम्मान की सुरूप में हुआ है आजादी के मुझरित 900 वर्स में हर घर किरंगा की बात्यम से हम सब ने उस आजिजन की साथ चुड़ करके दिखा है बंदों के वर यहीं तक सिमित नहीं है अब यहाली में किसानों के मसिया जोधरी चरण सिंग्की को बात का सरोच नागरिक सम्मान भारत रद्द बढ़ा हुआ है यह दिरास्त का सम्मान है जोधरी साथ किसानों के मसिया है मेरट डिविजन में ही 14 लोगसभा सीट आती है 2014 में लोगसभा चुनाओं में बीजेपी ने इस डिविजन की 14 की 14 सीट जीती थी 2019 में बीजेपी 14 में से 7 ही सीट जीत पाई थी तरीके से ये रास्ता मेरट की ओर जा रहा है और आगे पश्यमी उत्तर प्रदेश की ओर तरीके से उत्तर प्रदेश की राजनीती में भी यह बास सर्व मानी है कि जिसने मेरट जीत लिया उसने पश्यमी उत्तर प्रदेश का किलाफते कर लिया और अगर ऐसा हो जाता है तो उत्तर प्रदेश में उस राजिनितिक पार्टी की राहा बहुत जादा आसान हो जाएगी और अपने विरोधियों को वो चारों खाने चित कर देगी 2024 में बीजेपी इसी नुकसान की भरपाई करना चाहती है और जाटों का वोट इसमें सबसे एहम रहने वाला है यही वज़े है बीजेपी ने RLD के साथ गड़ बंधन किया मेरट में प्रधानमंत्री का आना इसलिए एहम हो जाता है क्योंकि मेरट यूपी में उन 20 कलस्टरों में से एक है जहां बीजेपी ने प्रधानमंत्री की रैली का प्लैन तयार किया है और आज दिली के जाम लीला मैदान में इंडिया की 28 राजनितिक पार्टी आपकेंदृ सरकार के खलाफ लोगतंत्र बचाओ रैली करने वाली है अर्विंद केजरिवाल की गरफतारी की बाद आयोजित इस रैली को विपक्ष की एक जुटता की तौर पर देखा जा रहा है तो दूसरी तरफ कॉंग्रेस ने इस साफ कर दिया है कि ये किसी एक व्यक्ती या पार्टी केंदृ तुर रैली नहीं बलकि लोगतंत्र और समिधान बचाने के लिए इंडिया के 28 दलों की रैली है इसमें सभी दलों की प्रतिनिधी हिस्सा लेने वाले हैं रैली का मकसद बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी, विपक्ष के नेताओं पर केंद्र की एजनसी की तरह से हमले और विपक्ष की नेताओं की गिरफ्तारी और कॉंग्रिस की बैंक खाते फ्री समेथ तमाम दूसरे मसले रहें क्रांती, भूमी, मेरट की सरजमी पर पीम मोदी आज गरजने वाले हैं पीम मोदी की होने वाली इस रैली की सभी तयारियां पुखता कर ली गई है सबसे बड़ी बात ये है कि एंडिये का कुनबा भी पीम मोदी के साथ मंच साज़ा करने वाला है ये रैली इसलिए भी बहुत खास है क्योंकि लोकसभाद चुनाव का बिगुल बजने के बाद ये पश्चिमी उतर प्रुदेश में पीम की पहली रैली है रैली में पीम मोदी के साथ मंच पर सीम योगी आदितनाद हर्याना के मुख्य मंत्री नायब सेनी जैंत चौधरी अनुपरिया पटेल उंपरकाश राजभर संजे निशाद मौझूद रहेंगे इसके लावा कई केंद्री और राज्य मंत्री भी पीम मोदी के साथ मंच पर मौझूद रहने वाले हैं एक बड़ी रैली आज होने जा रही है झाल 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 झाल